Hello everyone, welcome back, welcome to eye care taker. I am doctor deepak thakur, consultant optometrist. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं squint के बारे में। क्या squint के अंदर जिन लोगों के विजन नहीं होता, भेंगापन भी होता है, आंख मतलब बाहर या अंदर की तरफ भी होती है, साथ ही उनकी आंख में विजन नहीं होता। तो जैसे अगर वो डॉक्टर के पास जाते हैं या फिर एक्सरसाइज करते हैं, उससे जब उनको आराम नहीं आता तो डॉक्टर उनको ये भी बताता है कि अगर आप अभी squint की सर्जरी करा लेते हैं तो उसके बाद squint उनको वापस आने के पूरे चांस होते हैं। अगर आपने मेरे से बात करी है, मैंने भी अपनी बहुत सारी वीडियो में ये चीज़ बताई हुई है कि जिन लोगों की आंख में विजन नहीं होता उनका squint वापस आने के चांस होते हैं। तो बहुत लोगों की दिमाग में एक डाउट होता है कि क्या हम पूरी आंख को ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, क्या हमारी आंख पूरी नई डल सकती है जिससे हमारी आंख के अंदर विजन भी आ जाए, हमारा भेंगापन भी चला जाए। तो मैं इसके बारे में आज आपको डिटेल में बताऊंगा कि क्या पूरी आंख ट्रांसप्लांट हो सकती है। तो आंख में बेसिकली होता क्या है, दो तीन पार्ट होते हैं, जैसे कि आंख का पर्दा होता है, पूरी आईबॉल जो बनती है, आंख का पर्दा जिसको हम रेटिना बोलते हैं, कॉर्निया और मसल्स, हमारी छह मसल्स होती हैं। जो squint होता है वो मसल्स की वजह से होता है, मसल्स की एबनॉर्मेलिटीज की वजह से होता है। जैसे अगर आपकी आंख की कोई मसल सही से काम नहीं कर रही है या फिर ओवर रिएक्ट कर रही है, ज़्यादा पुश कर रही है एक तरफ, या फिर कोई मसल्स डैमेज हो रखी है, इनमें से अगर कोई भी प्रॉब्लम आंख के अंदर है तो आपकी आंख में भेंगापन यानी squint आ जाता है। उसके साथ अगर आपका पर्दा भी कमज़ोर है, आपका रेटिना भी कमज़ोर है, एम्ब्लायोपिया है, मतलब आपका पर्दा पूरा डेवलप नहीं हुआ, तब वो squint वापस ठीक होने के चांस कम हो जाते हैं। उस टाइम तो मसल्स को ठीक कर दिया जाता है, पर वापस आंख उसी कंडीशन में चली जाती है, क्योंकि पर्दे में बिल्कुल भी ताकत नहीं है, आपकी नज़र पीछे पर्दे पर नहीं बन रही, तो मसल्स काम नहीं करती, क्योंकि लाइट को रेटिना कैप्चर नहीं कर पाता। तो आंख को, हमारे ब्रेन को पता ही नहीं चलता कि हमारी आंख को किधर देखना है, तो उसकी मसल्स पूरा उस पर काम नहीं कर पाती। तो क्या पूरी आंख ट्रांसप्लांट हो सकती है? eye transplant का बेसिकली मतलब क्या होता है? eye transplant में हमारी अभी तक ऑप्थेल्मोलॉजी टेक्नोलॉजी में अभी तक पूरी आंख को ट्रांसप्लांट नहीं करा जा सकता। पूरी आंख का मतलब होता है आई ऑर्बिट। आई ऑर्बिट के अंदर रेटिना, कॉर्निया और मसल सब कुछ आता है। तो अभी full eye transplant पॉसिबल नहीं है। रेटिना को आप ट्रांसप्लांट नहीं कर सकते। अगर आपका रेटिना एक बार डैमेज हो गया तो वो वैसा ही रहेगा। ट्रांसप्लांट के अंदर सिर्फ एक ही चीज ट्रांसप्लांट होती है, वो होता है कॉर्निया। कॉर्निया मतलब हमारे आंख के आगे का शीशा, देखा जैसा आप देख सकते हैं, ये शीशा आप ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, ट्रांसप्लांट हो जाता है, पर इसमें भी बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि हमारी बॉडी उसको एक्सेप्ट ना करे। तो इसको ट्रांसप्लांट करना भी इतना आसान नहीं होता, बहुत लोगों की बॉडी इसको एक्सेप्ट भी नहीं करती और ये केस ख़राब भी हो जाता है। तो कॉर्नियल ट्रांसप्लांट तब भी पॉसिबल है टेक्नोलॉजी में, पर रेटिना ट्रांसप्लांट पॉसिबल नहीं है, तो पूरी आंख ऑर्बिट ट्रांसप्लांट नहीं हो सकती। अगर आपकी आंख में विजन नहीं है तो वो रेटिना ट्रांसप्लांट नहीं होता। रेटिना ट्रांसप्लांट क्यों नहीं होता ये मैं आपको अपनी अगली वीडियो में, अगर आपको जानना है तो मैं आपको डिटेल में अपनी अगली वीडियो में पूरा समझाऊंगा। Thank you for watching my video, please like and subscribe.